पठान, जवान और डंकी के बाद अब कौन से मेगा फिल्म प्रोजेक्स करने वाले है शारुख खान? जी हाँ, सोसे से मिल गया है उन अपकमिंग वेंचर्स के बारे में इशारा, जिन से S.R.K. असोसियेट होने वाली है इतना ही नहीं, शारुख खान एक नहीं, दो नहीं, बलकि अपनी तीन-तीन अपकमिंग फिल्म से जड़ा अनॉंस्मेंट जल्धी करने वाली है S.R.K. की अपकमिंग फिल्म्स का अनॉंस्मेंट कब होगा? क्या होगा फिल्म का जॉन्रू? ये सब आपको आगे की स्टोरी देखने पर पता चल जाएगा ये 2023 में शारुख खान स्टारर पठान, जवान और डंकी को मिली रिमार्किबल सिक्सेस S.R.K. स्टारर फिल्म्स ने बॉक्स ओफिस पर बनाए कई बड़े रेकॉर्ड्स भी और सोसिस की माने तो किंग खान एक बार फिर ओडियंस को अपनी अपकमिंग फिल्म्स के अनॉंस्मेंट से सब्प्राइस करने वाली है Reportedly January end तक शारुक खान कर सकते हैं अपनी अगली तीन फिल्मों का एलान सोसिस ने इशारा किया है कि लंडन में फामिली के साथ न्यू यर्स सेलिब्रेट करने के बाद S.R.K. अपने अपकमिंग फ्रोजेक्स को कैफुली चूस करने में जुटे हुए है सोसिस की माने तो S.R.K. की पास है कई धमाकिदार स्क्रिप्ट्स लेकिन उनकी अपकमिंग फ्रोजेक्स के जॉनर से लेकर बागी डीटेल्स के इंखान ने रखे हैं अंडर राप्स जिससे वो ओडियन्स को सब्प्राइस कर सकते हैं वेल शारुखान ने अपने अपकमिंग प्रोजेक्स के डीटेल्स को भले ही सीक्रिट रखा हो पर सोसिस ने ये पक्का इशारा किया है कि मन्त एंड तक शारुखान अपनी अपकमिंग फ्री फिल्म्स का अनॉंस्मेंट कर सकते हैं मतलब सिधात आनंद की पठान, अटली की जवान और राजकुमार हिरानी की डंकी के बाद फैन्स उम्मीद कर सकते हैं कि शारुखान अपने फैन्स के लिए फिर लेकर आएंगे ऐसी फिल्मों की लिस्ट जो यह 2023 की तरह 2024 में भी फैन्स को एंटर्टेन करेंगी और SRK के चाहने वालों को मिलेगा अपने फीवरिट सूपरस्टार के कुछ नए अफ़तार देखने का मौका